Income tax return file करने की अंतिम तारीख 31 जुलाई है। अब टैक्स पेयर रिफंड का इंतजार कर रहे हैं और फ्रॉड करने वाले इसी मौका का फ़ायदा उठा रहे हैं, टैक्स पेयर को अपना शिकार बना रहे हैं। आप भी income tax रिफंड का इंतजार कर रहे हैं? अगर हाँ तो आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। income tax रिफंड के नाम पर टैक्स पेयर के साथ फ्रॉड हो रहा है। income tax return file करने की अंतिम तारीख 31 जुलाई थी, इसलिए रिटर्न फाइल करने वाले टैक्स पेयर्स अब फंड का इंतजार कर रहे हैं। फ्रॉड कर, फ्रॉड करने वाले इसी का फ़ायदा उठा रहे हैं। income tax department ने इस बारे में टैक्स पेयरों को आगाह भी किया है। टैक्स पेयर्स को कैसे फ्रॉड बताया जा रहा है, उन्हें कॉल पर क्या बताया जा रहा है, आइए इस बारे में विस्तार से जानते हैं। income tax department ने सोशल मीडिया पर पोस्ट लिखा है। इस बारे में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पोस्ट किया है। इसमें उन्होंने कहा है कि टैक्स पेयर को सावधान रहना चाहिए। अगर उन्हें रिफंड के बारे में किसी तरह का कम्युनिकेशन मिलता है तो उसे income tax department के ऑफिशियल चैनल से उसे वेरीफाई करना चाहिए। इसका मतलब है कि अगर आपको ईमेल के ज़रिए या फ़ोन कॉल के ज़रिए रिफ़ंड के बारे में मैसेज आता है और आपसे क्रेडिट कार्ड नंबर या बैंक अकाउंट नंबर का डिटेल मांगा जाता है तो आपको देने की ज़रूरत नहीं है। income tax department ने यह भी कहा कि वो टैक्स पेयर्स की कभी पॉप अप पॉपअप विंडोज़ के ज़रिए संपर्क नहीं करता। फ्रॉड करने वाले फर्जी मैसेज से टैक्स पेयर को यह बताते हैं कि उनका पंद्रह हज़ार रुपये का रिफ़ंड या बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार जितना भी आपका रिफ़ंड हो का रिफ़ंड एब्यूज़ हो गया है या पैसा जल्द आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। टैक्स पेयर को बैंक अकाउंट नंबर वेरीफाई करने को कहा जाता है। एक नंबर दिया जाता है और कहा जाता है कि अगर यह नंबर सही नहीं है तो उसे इस लिंक पर अपने बैंक अकाउंट नंबर को अपडेट करना होगा। एक्सपर्ट्स का कहना है कि टैक्स पेयर को रिफंड से जुड़े हर मैसेज को ध्यान से देखने की ज़रूरत है। अगर उन्हें अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई करने को कहा जाता है तो समझ जाना चाहिए कि ये फर्जी मैसेज है। इसकी वजह है कि income tax department के पास पहले से टैक्स पेयर के बैंक अकाउंट की जानकारी होती है, इसलिए वह इस तरह का मैसेज टैक्स पेयर को नहीं करता है।